Hello guys, question number first की बात करते हैं 3.2 एक्सरसाइज की। In which quadrant और on in on which axis do each of the points minus two comma four, three comma minus one, minus one comma zero, one comma two and minus three comma minus five lie. Verified your है। ए पॉइंट है, आपको पॉइंट्स गिवन है। देखिए ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, आपको फाइव पॉइंट्स गिवन है। तो पहले वाले को मैंने ए अज्यूम कर लिया। इसमें जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है वो एब्सिसा होता है, जो वाई कोऑर्डिनेट होता है वो ऑर्डिनेट होता है। It means abscissa minus two और ऑर्डिनेट फोर। आपको पता है कि माइनस और एक्स तो माइनस है, वाई प्लस है, एक्स माइनस इधर होता है और वाई प्लस ऊपर होता है, यानी कि कौन सा क्वाड्रेंट आएगा दोनों के बीच में? सेकंड क्वाड्रेंट आएगा। X negative Y positive, second quadrant आएगा। अब देखिएगा एब्सिसा थ्री हो गई, ऑर्डिनेट माइनस वन, तो जब x की वैल्यू पॉजिटिव, y की value negative, x positive y negative y dash, कौन सा क्वाड्रेंट आएगा? फोर्थ क्वाड्रेंट। ऐसे x की वैल्यू माइनस वन, वाई की वैल्यू जीरो, स्टूडेंट्स एब्सिसा आ गई, ऑर्डिनेट आ गया। अब देखिए माइनस वन कहाँ पे होगा, अगर अपन बात करें, आपको पता है ये जीरो होता है, ये माइनस वन माइनस टू, तो x की वैल्यू माइनस वन है, x की वैल्यू माइनस वन चला, लेकिन y की वैल्यू जीरो ही है। स्टूडेंट्स x की वैल्यू माइनस वन है और y की वैल्यू ज़ीरो है, इसका मतलब ये हुआ कि अपन यहाँ पे चल रहे हैं माइनस वन कोमा मान लीजिए जीरो आ गया, ठीक है। यहाँ पे ये माइनस वन था क्योंकि आपके पास ये x dash था और ये आपका x था, ये आपका ऊपर y था, ये आपका नीचे y dash था, ठीक है। तो ये पॉइंट है, अपन x x पे माइनस वन चले लेकिन y पे नहीं चल रहे हैं, इसलिए x तो माइनस वन वाई ज़ीरो, तो कौन सा एक्सेस है ये? x axis है। अब ये पॉइंट आ जाएगा एब्सिसा वन, जब दोनों नेगेटिव होते तो कौन सा क्वाड्रेंट होता है? थर्ड क्वाड्रेंट होता है। स्टूडेंट्स मैंने इसको प्लॉट किया है ग्राफ के अंदर, देखिए ग्राफ में कैसे प्लॉट किया है, एक बार देखेंगे इसको। ये आपके पास x है, ये आपके पास x dash है, ये आपके पास y है, ये आपके पास y dash है। जो जो पॉइंट्स हैं उनको ड्रॉ करेंगे। ए की वैल्यू है माइनस टू कोमा फोर, यानी कि x की वैल्यू माइनस टू चलना है, x पे माइनस टू ये चला, y पे फोर चढ़ना है फोर, तो ये आ जाएगा माइनस टू कोमा फोर। आपका जो b वाला पॉइंट है, देखो स्टूडेंट्स, b पे चढ़ना है थ्री कोमा माइनस वन, यानी कि x पे तो थ्री चढ़ना है, y पे माइनस वन, तो b आ गया थ्री कोमा माइनस वन। आपको c चढ़ना है माइनस वन कोमा जीरो, तो माइनस वन और जीरो हो गया।
डी चढ़ना है वन कोमा टू, और आपका एक ई पॉइंट और होगा, ये रहा ई, एक्स पे माइनस थ्री चढ़ना है, वाई पे माइनस फाइव, तो कितना आ जाएगा minus three comma minus five. Plot the point. अब देखो यहाँ पे मैंने एक चीज़ लिखी है, ये आपको ग्राफ वाले क्वेश्चन में ऐसे ही लिखते हैं। स्केल है, ये क्या है, स्केल है on X axis. On X axis पे one centimetre equal to one unit, on Y axis one centimetre equal one unit. देखिए पूरे ग्राफ में सब चीज़ सेम रहती है, बस फ़र्क क्या होता है, यहाँ पे वन यूनिट और यहाँ पे वन यूनिट, बस ये चेंज हो सकता है। यहाँ पे देखो वन वन का गैप है एक्स एक्स पे, one two three four, one one का माइनस वन माइनस टू, ऐसे ऊपर भी वन टू थ्री फोर। अगर वन वन का गैप है तो वन यूनिट आएगा। अगर मान लो ऐसे होता जीरो, जीरो के बाद में टू होता, टू के बाद में फोर होता, फोर के बाद में सिक्स, इधर माइनस टू, माइनस फोर और माइनस सिक्स, एक्स एक्स पर दो दो का गैप आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ है इसलिए वन यूनिट आता। अगर मान लो पाँच पाँच का गैप होता है, यहाँ पे पाँच टेन फिफ्टीन, नीचे माइनस का फाइव, ठीक है। अब की बार वाई पे फाइव फाइव का गैप है तो वाई पर फाइव यूनिट आ जाता, एक्स पर सेम है इसलिए एक्स पर वन यूनिट है। बात समझ में आ गई, जितना गैप होता है जिस एक्सेस पे उतनी यूनिट आती है। तो यहाँ पे देखो सेकंड वाले को भी ऐसे ही प्लॉट करना है, ये X abscissa ordinate abscissa ordinate abscissa ordinate abscissa ordinate abscissa ordinate, points लिख दिया A B C D E. तो इनको मैंने प्लॉट किया है, देखिएगा। आपके पास सबसे पहले ए था, तो ए की वैल्यू एक्स की वैल्यू माइनस टू, ये माइनस टू, वाई की वैल्यू एट, तो देखो ये eight minus two comma eight, B की value minus one comma seven, C की वैल्यू देखो जीरो कोमा माइनस का, देखो एक्स की वैल्यू जीरो है, वाई की नेगेटिव, यानी कि वाई पे ही चढ़ना है, यानी कि ये वाई पे ही चढ़ना है, वाई पे वन पॉइंट टू फाइव चढ़ना है, लेकिन नेगेटिव में चढ़ना है माइनस का वन पॉइंट टू फाइव, यानी कि वन से थोड़ा सा ज़्यादा, वन से थोड़ा सा ज़्यादा लेकिन नेगेटिव में वाई पे चढ़ना है। देखो ये चल गया, एक्स की वैल्यू जीरो है। ऐसे ही डी की वैल्यू वन कोमा थ्री, ऐसे ही ई की value three comma minus one. आपको ग्राफ प्लॉट करना था। एक्स एक्स पे वन वन का गैप है तो इसलिए एक्स एक्स पर वन यूनिट, वाई एक्स पे वन यूनिट, वो वैसा का वैसा स्केल होना है on X axis, on Y axis, one centimetre equal to one unit, one centimetre equal to one unit. Students ये थ्री पॉइंट टू एक्सरसाइज हो गई है, आप इसको बढ़िया तरीके से कॉपी में काम कर लें। ये भी एक्सरसाइज ख़त्म हो गई आपकी, ठीक है। कॉपी में करें इसको काम को, देखें इसको, समझें और इस।